हेलो फ्रेंड्स, मेरे इस palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूंगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फ़ोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप हमें WhatsApp के ज़रिए, सिग्नल के ज़रिए या फिर टेलीग्राम के ज़रिए मैसेज सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायरिश शेप में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्ड वर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स की बात की जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मीडियम साइज फिंगर्स हैं, काफ़ी थिक नज़र आ रही हैं, जिसकी वजह से अच्छी एनर्जी एंड स्टेमिना नेटिव के भीतर रहता है। और सभी फिंगर्स पर आपको कुछ इस तरह की खड़ी रेखाएं, बारीक खड़ी रेखाएं इनके लोअर एंड मिडल फैलेंजेस के ऊपर नजर आ रही होंगी। ऐसी रेखाओं का होना दर्शाता है कि नेटिव काफी मिलनसार स्वभाव का रहेगा। ऐसे व्यक्ति दूसरों के साथ बहुत अच्छे से तहजीब से पेश आने वाले देखे जा सकते हैं। अगर हम लेंथ की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे मीडियम साइज में फिंगर्स हैं और इनकी तर्जनी उंगली लंबाई में इनकी अनामिका उंगली के लगभग इक्वल नजर आ रही है। दोनों फिंगर्स का एक समान होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की एनर्जी एंड स्टेमिना का लेवल अच्छा रहेगा। ऐसे व्यक्ति की लीडरशिप क्वालिटीज इस गुरु फिंगर की वजह से काफी अच्छी रहती हैं, जिनकी यह फिंगर थिक हो और बिल्कुल स्ट्रेट हो। ऐसे व्यक्ति काफी नॉलेजेबल देखे जा सकते हैं। शनि फिंगर की बात की जाए तो बिल्कुल स्ट्रेट और बहुत अच्छी लंबाई में इनकी शनि फिंगर नजर आ रही है। इस तरह की शनि फिंगर का होना दर्शाता है कि ऐसे व्यक्ति काफी डिसिप्लिन्ड होते हैं, काफी मेहनती नेचर ऐसे व्यक्ति की रहती है। एक अनुशासन प्रिय और न्यायप्रिय टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की देखी जा सकती है और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से जीवन में अच्छी प्रोग्रेस कर पाने में भी ऐसे नेटिव कामयाब रहते हैं। अगर हम बात करें इनकी सूर्य फिंगर की तो बिल्कुल स्ट्रेट मीडियम साइज सूर्य फिंगर आप यहाँ पर देख पाएंगे। एक क्रिएटिव टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की रहती है, अच्छी आर्टिस्टिक क्वालिटीज ऐसे व्यक्ति के भीतर देखी जा सकती हैं। और ऐसे नेटिव जिनकी सूर्य फिंगर बिल्कुल स्ट्रेट हो और लंबाई में तर्जनी के इक्वल पहुंच जाए, काफी अच्छा सोशल सर्कल बना पाने में भी जीवन में कामयाब रहते हैं। अगर इनकी मरकरी फिंगर की बात की जाए तो मरकरी फिंगर यहाँ पर लेंथ में काफी अच्छी नजर आ रही है, लेकिन थोड़ी सी लो सेट होती हुई मरकरी फिंगर आप यहाँ पर देख पाएंगे। अगर हम यहाँ से एक लाइन ड्रॉ करते हैं तो कुछ इस तरह की एक रेखा आपको बनती हुई नजर आएगी, जिसमें आप देख पाएंगे इनकी जो मरकरी फिंगर है बाकी की उंगलियों के मुकाबले, जैसे ये सूर्य फिंगर है, यह शनि है और यह बृहस्पति है, तीनों के मुकाबले थोड़ा नीचे से शुरू होती हुई इस तरह की मरकरी फिंगर को लो सेट मरकरी फिंगर कहा जाता है। और इस फिंगर का लो सेट होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की नेचर थोड़ी शाई रहेगी, थोड़ा हेजिटेशन वाला स्वभाव ऐसे व्यक्ति का आपको देखने को मिल सकता है। अदरवाइज इनकी फिंगर की लंबाई को अगर देखें तो आप यहां पर देखेंगे यह फिंगर लेंथ में सूर्य फिंगर का जो टॉप फैलेंज है वहां तक पहुंचती हुई उससे भी थोड़ा अधिक लंबी है। इस फिंगर का सूर्य फिंगर के टॉप फैलेंज तक पहुंचना इंडिकेट करता है कि नेटिव के कम्युनिकेशन स्किल्स काफी अच्छे रहेंगे। ऐसे व्यक्ति का बिजनेस एक्यूमेन भी स्ट्रांग रहता है और एक पूर्व अनुमान लगाने की जो क्षमता होती है वो काफी बेहतर होती है। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनके सभी माउंट्स को, उसके बाद हम चेक करेंगे इनकी सभी रेखाओं को भी। तो सबसे पहले इनके गुरु पर्वत की बात की जाए तो आप यहां पर देख पाएंगे यह जो एरिया है बृहस्पति यानी गुरु का एरिया कहलाता है। इस तरह से उभरा हुआ बृहस्पति माउंट जिन लोगों का रहता है ऐसे व्यक्ति बहुत नॉलेजेबल होते हैं, एक स्पिरिचुअल टाइप की पर्सनैलिटी, अध्यात्म में ऐसे व्यक्ति की रुचि देखी जा सकती है, सोशल वर्कर टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की रहती है जिनका गुरु पर्वत इस तरह से प्रोमिनेंट हो, उभरा हुआ और स्ट्रांग नजर आए। साथ ही साथ आपको कुछ रेखाएं यहां पर नजर आएंगी। यह जो रेखा है इस रेखा को कहा जाता है जीवन की रेखा, और इस रेखा में से जब ऐसी ब्रांचेस निकल कर ऊपर की तरफ बढ़ें, इन ब्रांचेस को प्रोग्रेस लाइंस का नाम दिया जाता है। और जिनकी हथेली पर इस तरह की प्रोग्रेस लाइंस गुरु पर्वत के ऊपर पहुंचती हुई नजर आए, ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में निरंतर प्रोग्रेस कर पाने में कामयाब रहते हैं। काफी अच्छी तरक्की इन रेखाओं की वजह से नेटिव को अपने जीवन में मिलती है। अगर हम इनके शनि की बात करें तो शनि का माउंट आपको यहां से दबता हुआ नजर आएगा और शनि माउंट का दबना अच्छा संकेत नहीं माना जाता। जिन लोगों का यह पर्वत दब रहा हो ऐसे व्यक्ति को अपने जीवन के शुरुआती दौर में काफी संघर्ष करना पड़ता है। ऐसे व्यक्ति को अपने कंफर्ट जोन से निकलकर भी काम करना पड़ता है। जीवन में अपने जो कामयाबी है वो पाने में काफी सारे अप्स एंड डाउन्स का सामना ऐसे व्यक्ति को करना पड़ सकता है जिनका शनि पर्वत इस तरह से दबता हुआ नजर आए। अगर हम भाग्य रेखा की बात करें तो काफी अच्छी भाग्य रेखा इनके हाथ में मौजूद है। भले ही यह रेखा आगे चलकर हमें थोड़ी मध्यम होती हुई नजर आ रही है, लेकिन आगे एक सपोर्टिव लाइन मौजूद है। आपको दिखाना चाहूंगा यहाँ से लगभग शुरू होने वाली यह रेखा आपको इस एरिया तक बहुत अच्छी नजर आएगी। इसके आगे भी यह रेखा मौजूद है, लेकिन यहाँ पर जो गैप है इस गैप को फिल करती हुई एक और पैरेलल लाइन आपको नजर आएगी, यह रेखा, जिसकी वजह से भले जीवन में अप्स एंड डाउन्स तो काफी ऐसे व्यक्ति के रहते हैं, लेकिन जब इस तरह से डबल होती फेट लाइन नजर आए तो ऐसा व्यक्ति काफी अच्छी प्रोग्रेस अपने जीवन में जरूर पा लेता है। बात करते हैं इनके सूर्य पर्वत की, तो आप यहां पर देख पाएंगे इनका जो सूर्य पर्वत का एरिया है अगेन हमें शनि की भांति हल्का सा दबता हुआ नजर आ रहा है। इस एरिया से शनि पर्वत की तरह इस माउंट का दबना इंडिकेट करता है कि नेटिव के जीवन में यश की कमी रह सकती है। ऐसा व्यक्ति अपने रिलेटिव्स के लिए, अपने करीबी दोस्तों के लिए कितना भी कर ले, बदले में कोई एप्रिसिएशन या रिवार्ड नहीं मिल पाती जब इस तरह से दबा हुआ सूर्य का माउंट आपको नजर आए। और खास तौर पर आप यहां पर देख पाएंगे सूर्य माउंट के ऊपर आपको एक से अधिक खड़ी रेखाएं नजर आएंगी जो नेटिव की मल्टीटास्किंग पर्सनालिटी को तो इंडिकेट करती हैं। ऐसे व्यक्ति के भीतर एक से अधिक तरह की कैपेबिलिटीज रहती हैं, लेकिन साथ ही साथ ऐसी एक से अधिक रेखाएं नेटिव के डिलेमा को भी दर्शाती हैं। ऐसा व्यक्ति किसी भी एक विषय के ऊपर, किसी भी एक काम के ऊपर पूरी तरह से फोकस नहीं कर पाता, लेकिन इस तरह से इस माउंट पर खड़ी रेखाओं का होना और इस रेखा, इस फिंगर का अच्छी लंबाई में होना इंडिकेट करता है कि नेटिव एक अच्छी पहचान सोसाइटी में बना पाने में जरूर कामयाब रहेगा। मरकरी माउंट की बात की जाए तो आप यहां पर देख सकते हैं मरकरी माउंट का जो एरिया लो सेट है, एक हेजिटेशन वाला स्वभाव, एक शाई टाइप की नेचर ऐसे व्यक्ति की रह सकती है, लेकिन खड़ी रेखाओं का यहां पर होना, मरकरी माउंट के ऊपर होना बहुत पॉजिटिव माना जाता है। ऐसी रेखाओं को हम हीलिंग की रेखाएं कहते हैं। ऐसे व्यक्ति के भीतर कोई ना कोई ऐसी क्वालिटी जरूर रहती है जिसकी वजह से नेटिव दूसरों की हेल्प कर सके। ऐसा व्यक्ति जिसके बुध पर्वत पर खड़ी रेखाएं होती हैं, अपने शब्दों से, अपने कर्मों से, अपनी सलाह या कंसल्टेशन से लोगों की प्रॉब्लम्स को दूर करने की कैपेबिलिटी अपने भीतर समाये रहता है। बात करते हैं इनकी मेजर लाइंस की, तो सबसे पहले बात करते हैं इनकी हार्ट लाइन की। आप देख सकते हैं यहां पर यह इनकी जो हृदय रेखा है कुछ इस तरह से आगे बढ़ती हुई एक ब्रांच यहां से बाहर की तरफ निकलकर एक वी सिंबल कंप्लीट बनाती हुई आपको नजर आएगी। इस तरह के साइन को विष्णु चिन्ह कहा जाता है, वी सिंबल कहा जाता है, और जिनकी हथेली पर ऐसा विष्णु चिन्ह बनता है ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में बहुत अच्छी प्रोग्रेस जरूर पाता है। लेकिन अगर ऐसा व्यक्ति जिसके हाथ पर विष्णु चिन्ह हो गलत रास्ते पर चल पड़े, बेईमानी से धन कमाने की कोशिशें करने लगे जीवन में, तो बड़ी दिक्कतों का, बड़े डाउनफॉल का सामना भी जीवन में करना पड़ सकता है। इसीलिए जिनके हाथ पर भी यह चिन्ह बनता है, उन्हें हमेशा यही सजेस्ट करता हूं कि हमेशा ईमानदारी के रास्ते पर चलें, कोई भी बेईमानी का काम ना करें। अगर आप कुछ ऐसा करते हैं तो आपको उसकी वजह से प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ सकती हैं। इनकी हार्ट लाइन से ही आपको एक ब्रांच आगे गुरु पर्वत तक पहुंचती हुई भी नजर आएगी। कुछ इस तरह की यह रेखा जिसमें से एक ब्रांच निकलकर आगे बढ़ रही है गुरु पर्वत तक पहुंचती हुई, इस तरह की रेखा का होना नेटिव को आदर्शवादी बनाता है। ऐसे व्यक्ति अपने आदर्शों पर, अपनी परंपराओं पर चलने वाले होते हैं, दिल के बहुत अच्छे होते हैं ऐसे लोग जिनकी हार्ट लाइन का सीधा संबंध गुरु पर्वत के साथ हो जाए। ओवरऑल हार्ट लाइन यहाँ पर अच्छी नजर आ रही है, कोई मेजर इशू नहीं है, लेकिन यहाँ पर आकर थोड़ी ओवरलैपिंग और शैलोनेस होना नेटिव को माइनर इश्यूज हेल्थ जैसे ब्लड प्रेशर, थायराइड जैसी दिक्कतें, कोलेस्ट्रॉल जैसी प्रॉब्लम्स ओल्ड एज में चलकर दे सकती हैं। अगर हम बात करें इनकी लाइन ऑफ माइंड की, तो आप यहाँ पर देख पाएंगे मस्तिष्क रेखा अच्छी लंबाई में है, एक फोर्क टाइप की फॉर्मेशन इनकी माइंड लाइन के अंत में आपको बनती हुई नजर आएगी। यह जो रेखा है माइंड की लाइन है, इसमें से एक ब्रांच निकलकर इस तरह से एक फोर्क जैसी फॉर्मेशन बनाती हुई, इस तरह के फोर्क को राइटर्स फोर्क भी कहा जाता है। ऐसे व्यक्ति की कल्पनाशीलता बहुत स्ट्रांग होती है। अगर ऐसा व्यक्ति कोई ऐसा काम करने लगे जिसमें नेटिव की इमेजिनेशंस का इस्तेमाल हो जाए, यानी नेटिव की जो कल्पनाएं हैं वो चैनलाइज हो जाएं, तब यह रेखा बहुत अच्छे लाभ देती है। ऐसी रेखा नेटिव को अच्छा आर्टिस्ट या राइटर बना सकती है। लेकिन अगर ऐसा इंसान जिसके हाथ पर ऐसा फोर्क जैसा साइन बन रहा हो, कोई भी ऐसा काम ना करे जीवन में जिसमें नेटिव की इमेजिनेशंस चैनलाइज हो सकें, तब यही रेखा नेटिव को स्ट्रेस या तनाव की दिक्कत भी दे सकती है। अगर हम बात करें इनकी लाइन ऑफ लाइफ की, तो आप यहाँ पर देख पाएंगे अच्छी लंबाई में इनकी जीवन रेखा हमें यहाँ पे नजर आ रही है, लगभग यहाँ तक पहुंचती हुई 75 से लेकर 80 के अराउंड ऐसे व्यक्ति की एज रहने की संभावनाएं रहती हैं। यहाँ पर आप देख पाएंगे मंगल इनर मार्स काफी उभरा हुआ, जिसकी वजह से नेटिव थोड़ा एग्रेसिव नेचर का भी रहता है, लेकिन एनर्जी एंड स्टेमिना का लेवल अच्छा देखा जा सकता है। अगर हम बात करें इनके वीनस यानी शुक्र पर्वत की, तो आप देख पाएंगे यह एरिया आपको उठा हुआ नजर आएगा। इस तरह का उभरा हुआ शुक्र पर्वत जिनकी हथेली पर होता है, ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में हर तरह की सुख सुविधाओं को मानता है। ऐसा व्यक्ति के जीवन में हर तरह की कंफर्ट्स रहती हैं, लेकिन इस माउंट के ऊपर वरी लाइंस का होना अच्छा नहीं माना जाता। ऐसी रेखाएं होने से पारिवारिक चिंताएं नेटिव को समय समय पर परेशानी दे सकती हैं। अगर हम इनके चंद्र पर्वत की बात करें तो आप देख पाएंगे इनका जो चंद्र पर्वत का एरिया, यहां से कुछ रेखाएं अपवर्ड जाती हुई आपको नजर आएंगी। आपको ड्रॉ करके दिखाना चाहूंगा। यह जो एरिया लाइफलाइन के साइड का, इसको चंद्र पर्वत कहते हैं। हल्का सा दबा हुआ माउंट है और यह जो रेखाएं हैं आप देख सकते हैं ऊपर की तरफ चलती हुई, जिनकी वजह से लंबी दूरी की यात्राएं आपको जीवन में करने को मिलती हैं। लेकिन साथ ही साथ इस माउंट का दबना और कुछ बारीक इस तरह की छोटी-छोटी रेखाओं का होना एंग्जाइटी की दिक्कत को भी दर्शाता है। तो दोस्तों, ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है। तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पर मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।